LM technical में आप सभी का स्वागत है। फाइनली आप लोगों के लिए एक और बड़ी खुशखबरी निकल के आ चुकी है। ये जो वैकेंसी आई है SSC MTS और हवलदार के पोस्ट पे आपकी नई वैकेंसी 2024 ऑलरेडी जारी हो चुका है। इसका ऑनलाइन Apply Date भी स्टार्ट आज से हो चुका है। सारा कुछ आपको डिटेल बताएंगे, किस पोस्ट में आपका यहाँ पे फिजिकल टेस्ट होगा और किस पोस्ट में आपका फिजिकल टेस्ट नहीं होगा। कहने का मतलब मेरा यह है कि इसमें आपका दो विभागों में वैकेंसी बांटी गई है। एक आपका एमटीएस के पोस्ट पे वैकेंसी जारी हुई है और एक आपका हवलदार के पोस्ट पे आपकी वैकेंसी जारी हुई है। इसमें से आपका एक पोस्ट में आपका यहाँ पे हाइट, चेस्ट, वेट, रनिंग आपका इस पे मांगा गया और इसमें एक पोस्ट ऐसा है, एक विभाग जिसमें आपका हाइट, चेस्ट, वेट कुछ नहीं मांगा गया। मान लीजिए एग्जाम दो, सिलेक्शन लो। अप्लाई लिंक कहाँ पर मिलेगा, कैसे फॉर्म अप्लाई करना है, कितना टोटल पोस्ट आया है, क्या एज लिमिट रखा गया है, सारा कुछ डिटेल आपको बताएंगे। उससे पहले अगर चैनल पर नए होंगे तो चैनल को आप जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। हम लेटेस्ट जानकारी आपको डेली अपडेट जॉब के बारे में देते रहते हैं। जैसे कि आप लोगों को पता होगा, इससे पहले हमने वीडियो बना के अपलोड किया था, बताया था कि SSC MTS की भर्ती जारी हो चुकी है। इसका नोटिस तो पहले इस एग्जामिनेशन कैलेंडर जिसे कहते हैं वो जारी हो चुका था। Apply Date पहले ही बता दिया गया था कब से आपका फॉर्म अप्लाई होना शुरू हो रहा है। ऑलरेडी आज 27 जून से आपका फॉर्म अप्लाई होना शुरू हो रहा है। अप्लाई आप कहाँ से कर सकते हो? ऑफिशियल साइट सरकारी रिजल्ट डॉट कॉम पे आप जाइए, वहां से अपना फॉर्म अप्लाई कर सकते हो, जहां से सारा वैकेंसी का फॉर्म अप्लाई होता है। कुछ कुछ वैकेंसी का नहीं होता है और अधिकतर आपका सारा वैकेंसी का फॉर्म वहीं से अप्लाई होता है। सरकारी रिजल्ट डॉट कॉम पे जाइए, वहां पे आपको अप्लाई लिंक मिल जाएगा, अपना जाके फॉर्म अप्लाई कर लीजिए। पहले यहाँ पे पूरा प्रोसेस आप समझ लीजिए, किसमें हाइट, चेस्ट, रनिंग मांगा गया, किसमें आपका फिजिकल टेस्ट नहीं होगा। क्योंकि कुछ लोग ऐसे हैं जो कैंडिडेट हैं, जो अभ्यर्थी ऐसे हैं कि जिनको कहते हैं कि मुझे फिजिकल वाला भर्ती नहीं देखना है, तो फिजिकल वाला भी भर्ती है इसमें, बगैर फिजिकल वाला की भर्ती इसमें दो विभागों में निकाला गया है। समझते हुए चलिएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर करिएगा, चैनल पर नए होंगे तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। अब आपको बता दें SSC MTS and havaldar नई भर्ती जारी 2024 ऑलरेडी आ चुकी है। इसमें टोटल पोस्ट आपको बता दें तो 13,640 आपका यहाँ पे टोटल पोस्ट जारी हुआ है। अभी आपका पोस्ट वहाँ पे कमिंग सोन बता रहा है, लेकिन आपका पोस्ट एग्जिट इतना ही आएगा क्योंकि नोटिस में पहले वाले में बताया गया है। जब आप जाके अप्लाई लिंक खोलोगे तो वहाँ पे आपका पोस्ट वाइज जो आपका सीट रहता है वो आपका अभी सोन बता रहा है, कमिंग सोन, अभी वहाँ पे एक्टिव नहीं किया गया है, लेकिन अप्लाई लिंक आपका स्टार्ट हो चुका है। सरकारी रिजल्ट पे अपलोड है तो अप्लाई लिंक आप वहीं से जाके फॉर्म अप्लाई कर सकते हो। ये आपको हो गया अप्लाई आपका 27 जून से ऑलरेडी स्टार्ट हो चुका है। आज से 31 जुलाई आपका लास्ट डेट रहेगा। लास्ट वाला वेट मत करिएगा, जल्द से जल्द अपना फॉर्म अप्लाई कर दीजिएगा। इसमें एग्जाम डेट भी आपका बता दिया गया है कब से आपका यहाँ पे एग्जाम कराया जाएगा। तो यहाँ पे आपका एग्जाम जो होगा अक्टूबर नवंबर तक आपका एग्जाम यहाँ पे फाइनल कर दिया जाएगा, जो कि नोटिस में साफ साफ आपका बताया गया है। एज आपका समझ लीजिए, एज इसमें आपका दोनों पोस्टों में आपका डिफरेंट डिफरेंस एज बताया गया है। अगर आप एमटीएस के लिए फॉर्म अप्लाई करना चाहते हो, मल्टीटास्किंग स्टाफ के लिए, तो आपका यहाँ पे 18 से 25 साल एज लिमिट यहाँ पे रखा गया है। ये आपका एज जो रहेगा ये आपका 18 से 25 साल आपका जनरल का एज रहेगा। और प्लस ओबीसी हो तो आप 28 साल तक फॉर्म अप्लाई कर सकते हो, 18 से 28 साल तक। अगर आप एससी एसटी हो तो आप 18 से 30 साल तक आप एमटीएस के पोस्ट पर फॉर्म अप्लाई कर सकते हो। ऐसा क्यों? ओबीसी को 3 साल का छूट एज में दिया जाता है, एससी एसटी अगर आओ तो 5 साल छूट दिया जाता है। वही हमने प्लस करके आपको यहाँ पे बता दिया। ये दोनों पोस्ट के लिए आपका लागू होगा। ये एमटीएस का हो गया। और हवलदार के पोस्ट पे आपका यहाँ पे 18 से 27 साल तक जनरल वाले फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं और इसमें भी आपको तीन साल का ओबीसी को छूट मिलेगा। एससी एसटी हो तो आपको पाँच साल की छूट दी जाएगी। इसी में आप लोग प्लस कर लीजिएगा, जिस पोस्ट में चाहो उस पोस्ट में फॉर्म अप्लाई आप कर सकते हो। अब आगे आप समझ लीजिए यहाँ पे फॉर्म फीस, जो कि ऑनलाइन आपको पेमेंट देना होगा जब आप अपना फॉर्म अप्लाई करने जाओगे। जनरल ओबीसी ईडब्ल्यूएस का मात्र यहाँ पे सौ रुपये फीस चार्ज पड़ेगा, जो कि ऑनलाइन आपको पेमेंट देना पड़ता है जब जहाँ पे आप अपना फॉर्म अप्लाई करने जाते हो। एससी एसटी हो तो आपको यहाँ पे कोई फीस चार्ज नहीं लिया जा रहा है। ऑल इंडिया आपकी ये भर्ती है, मेल फीमेल दोनों फॉर्म को एलिजिबल है। कहीं से बिलोंग करते हो आप यहाँ पे फॉर्म अप्लाई कर सकते हो। क्वालिफिकेशन मात्र यहाँ पे टेंथ पास रखा गया है। चाहे आप एमटीएस के लिए फॉर्म अप्लाई करना चाहते हो, चाहे आपका हवलदार के लिए फॉर्म अप्लाई करना चाहते हो, दोनों पोस्ट के लिए only tenth pass all post. Any board, किसी भी बोर्ड से आपने पास किया आप यहाँ पे फॉर्म अप्लाई कर सकते हो, दसवीं पास हो तो। कंडीशन ये रहेगा पूरे सब्जेक्ट में आपको पास होना चाहिए, परसेंट का कोई उसी नहीं है। बीस नंबर है, चालीस नंबर है तभी भी अप्लाई कर सकते हो, तीस परसेंट है, पचास परसेंट तभी अप्लाई कर सकते हो, ओनली पास एनी बोर्ड। ये आपको क्लियर हो गया। अब आगे आप समझ लीजिए सिलेक्शन प्रोसेस, इसमें आपका सिलेक्शन में पहले नंबर पे आपका क्या कराया जाएगा। तो पहले आपका यहाँ पे एग्जाम होगा जो कि आपका सीबीटी मोड पे होगा। सीबीटी मोड का कहने का मतलब ये होता है, सीबीटी मोड का कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट। इसका मतलब होता है ऑनलाइन कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट। आपका मतलब होता है कि आपका ऑनलाइन यहाँ पे एग्जाम कराया जाएगा कंप्यूटर पे, वहीं पे बैठा के आपका यहाँ पे एग्जाम कराया जाएगा, ऑफलाइन आपका एग्जाम नहीं है। उसके बाद आपका फिजिकल टेस्ट होगा। फिजिकल टेस्ट ओनली आपका हवलदार के पोस्ट पे होगा, जैसे कि आप लोगों को हमने पहले ही क्लियर कर दिया। हवलदार के पोस्ट पे आपका यहाँ पे फिजिकल टेस्ट होगा। जो एमटीएस में फॉर्म अप्लाई करेंगे उनका सिर्फ एग्जाम देना है, सिलेक्शन लेना है, और जो हवलदार के पोस्ट पे अप्लाई करेंगे उनका हाइट, चेस्ट, रनिंग, वेट सारा कुछ वहाँ पे मांगा गया है। उसके बाद डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन, फिर आपका यहाँ पे मेडिकल कराया जाता है। यह था आपका सिलेक्शन प्रोसेस, जिसे कहते हैं चयन प्रक्रिया। ये आपको क्लियर हो गया। अब मेल और फीमेल का हाइट, चेस्ट, फिजिकल टेस्ट पहले समझ लीजिए। पहले आप मेल कैंडिडेट का समझ लीजिए। यहाँ पे मेल कैंडिडेट का हाइट जनरल, ओबीसी, ईडब्ल्यूएस और एससी अगर आप हो तो एक सौ सत्तावन सेंटीमीटर आपका हाइट मांगा गया है। मेरे हिसाब से तो बहुत कम मांगा गया है, फॉर्म जरूर अप्लाई कीजिएगा। एससी अगर आप एसटी हो तो एक सौ बावन पॉइंट फाइव सेंटीमीटर मेल कैंडिडेट का हाइट यहाँ पे मांगा गया है। चेस्ट आपका ऑल कैंडिडेट का इक्यासी से छियासी सेंटीमीटर आपका यहाँ पे चेस्ट भी होना चाहिए। अगर चेस्ट जिनका नहीं है तो एमटीएस में फॉर्म अप्लाई कर दीजिएगा। चेस्ट बनाने में बहुत दिक्कत होती है और प्लस पाँच सेंटीमीटर आपको फुलाना भी पड़ता है। इक्यासी आपका नॉर्मल, पाँच सेंटीमीटर फुला के छियासी आपको पूरा करना होगा, चाहे जितना आपका सीना हो। नॉर्मल चाहे आपका नब्बे, बानबे, सौ हो, फिर भी आपको पाँच सेंटीमीटर फुलाना पड़ेगा, नहीं तो आप तो बाहर हो जाओगे। जिनका सीना होगा वही फॉर्म अप्लाई करेंगे। हाइट तो मैक्सिमम सारे लोगों का यहाँ पे होगा, एक सौ सत्तावन बहुत कम है। उनका वेट नहीं मांगा गया है। रनिंग जो आपको करना है सोलह सौ मीटर आपको रनिंग होगा और आपको यहाँ पे पंद्रह मिनट टाइम दिया जा रहा है, कोई दिक्कत नहीं होगा, पैदल चलोगे तभी भी आपका यहाँ पे निकल जाएगा। ये आपको क्लियर हो गया। ये था मेल कैंडिडेट का।
फीमेल का यहाँ पे जनरल ओबीसी ईडब्ल्यूएस एससी अगर आप हो, फीमेल का, लड़कियों का एक सौ बावन सेंटीमीटर आपकी हाइट है तो आप यहाँ पे फॉर्म अप्लाई कर सकती हो, कोई दिक्कत नहीं होगा। अगर आप एसटी हो, महिला हो, फीमेल हो, तो आपका एक सौ उनचास पॉइंट फाइव सेंटीमीटर अगर है तो आप भी यहाँ पे फॉर्म अप्लाई कर सकती हो। यहाँ पे आपका चेस्ट नहीं मांगा जाता है, इसकी जगह पे आपका यहाँ पे वेट मांगा जा रहा है, जिसे कहते हैं आपका वजन कितना है। जनरल ओबीसी ईडब्ल्यूएस एससी का वजन यहाँ पे मांगा गया है अड़तालीस केजी आपका वेट यहाँ पे होना चाहिए। अगर आप एसटी हो तो आपका छियालीस केजी यहाँ पे वेट होना चाहिए। ये आपको क्लियर हो गया। और रनिंग जो आपको करना होगा, एक किलोमीटर आपको रनिंग करना होगा, बीस मिनट टाइम दिया जा रहा है। मेरे हिसाब से बहुत अच्छा टाइम है, पैदल भी चलोगी तभी भी आप लोगों का रनिंग यहाँ पे निकल जाएगा, दिक्कत आपको नहीं होगी। ये आपको क्लियर हो गया। अब यहाँ पे पेपर वन और पेपर टू, इसमें आपका दो एग्जाम कराया जाएगा। एग्जाम पहले समझ लीजिए, पेपर वन आपका क्वालिफाई नेचर का रहेगा, लेकिन इसे पास भी करना होगा, तुक्का भी मार सकते हो, नो निगेटिव है। पेपर वन, ये दोनों पेपर आपका एक ही दिन कराया जाएगा। पेपर वन में आपका जो आएगा चालीस क्वेश्चन एक सौ बीस नंबर का रहेगा, पैंतालीस मिनट टाइम मिलेगा, नो निगेटिव मार्क, इसमें आपका निगेटिव मार्क नहीं रहेगा, तुक्का आप मार सकते हो, इस पे मेरिट नहीं बनेगा आपका। मैथ से बीस क्वेश्चन, रीजनिंग से बीस क्वेश्चन, ये था आपका पेपर वन, ये था आपका पेपर वन, ये सिर्फ क्वालिफाई नेचर का है। जो आपका मेरिट बनेगा आपका इस पे मेरिट बनेगा पेपर टू पे, ये इस पे आप समझ लीजिए जो आपका मेरिट बनेगा पचास क्वेश्चन आएगा, एक सौ पचास नंबर का रहेगा, पैंतालीस मिनट टाइम, एक बटा तीन आपका यहाँ पे निगेटिव मार्क रखा गया है। पेपर बहुत नॉर्मल है, इंग्लिश आपका पच्चीस क्वेश्चन, जनरल अवेयरनेस जिसे कहते हैं जीए पच्चीस क्वेश्चन, पचास क्वेश्चन में आपका सिलेक्शन हंड्रेड परसेंट यहाँ पे हो जाएगा। तैयारी अपनी जारी रखिएगा। अप्लाई लिंक कहाँ पर मिलेगा? अप्लाई लिंक आपको सरकारी रिजल्ट डॉट कॉम पे आपको मिल जाएगा, नहीं तो हमने टेलीग्राम पे भी प्रोवाइड कर दिया है, आप जाके वहां से भी फॉर्म अप्लाई कर सकते हो। ये था ऑल प्रोसेस, पूरा डिटेल में हमने आपको ए टू जेड समझा दिया। अगर समझ में आया तो वीडियो को लाइक जरूर करिएगा, चैनल पर नए हो गए तो चैनल को आप सब्सक्राइब करिए।